Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unstoppable Education. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप मूवीज़ के सबटाइटल का यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। सो फ्रेंड, इंग्लिश सीखने का एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको और कहीं नहीं मिलने वाली। सो फ्रेंड, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड, यहाँ पर ये कह रहा है, क्या इससे भी बुरा कुछ हो सकता है? Can anything be worse than this, can anything be worse than this, क्या इससे भी बुरा कुछ हो सकता है? सो फ्रेंड, इनके साथ अभी कुछ काफ़ी बुरा हुआ है, तो इस सिचुएशन में यहाँ बैठकर बोल रहा है क्या इससे भी बुरा कुछ हो सकता है, can anything be worse than this. ये कह रहा है इस पर यह तो बस बुरा था, it was just bad, it was just bad, ये तो बस बुरा था, बहुत बुरा होना तो अभी बाकी है। The worst is yet to come, the worst is yet to come, यानी बहुत बुरा आना या होना तो अभी बाकी है। कह रहा है ना, it was just bad, ये तो बस बुरा था, the worst is yet to come, बहुत बुरा होना तो अभी बाकी है। तुम ये शुरुआत से जानते थे, है ना? You knew it all along didn't you, you knew it all along didn't you, तुम ये शुरुआत से जानते थे। सो फ्रेंड, शुरुआत से जानने के लिए हमने यूज़ किया है ऑल अलोंग। तो ऑल अलोंग का हम यूज़ करते हैं जब भी हम दो वर्ड का यूज़ करते हैं ऑल अलोंग, तो इसका मतलब होता है किसी बात की जानकारी शुरुआत से होना। तो इसलिए इससे कह रहा है you knew it all along didn't you, तुम ये शुरुआत से जानते थे, है ना। तो इस पर कह रहा है यस I did know, हाँ मैं जानता था। सो फ्रेंड, इस तरह का जवाब तभी दे सकते हो जब क्वेश्चन कुछ इस तरीके का हो, you knew it all along, तुम ये शुरुआत से जानते थे। तो कह रहा है यस I did know, हाँ मैं जानता था। जब तुम ये शुरुआत से जानते ही थे, when you knew it all along, when you knew it all along, जब तुम ये शुरुआत से जानते ही थे, when you knew it all along, तो फिर तुमने ये मुझसे क्यों छुपाया? Then why did you hide it from me, then why did you hide it from me, तो तुमने फिर ये मुझसे क्यों छुपाया है? कह रहा है कि when you knew it all along, जब तुम ये शुरुआत से ही जानते थे, then why did you hide it from me, तो तुमने फिर मुझसे क्यों छुपाया? मुझे लगा था तुम्हारा इस बारे में ना जानना ही अच्छा रहेगा। I thought it would be better if you didn't know about this. तो इसके जवाब में कह रहा है कि I thought, मुझे लगा था, it would be better, अच्छा रहेगा, if you didn't know about this, अगर तुम इस बारे में ना जानो। I thought it would be better if you didn't know about this, मुझे लगा तुम्हारे इस बारे में ना जानना ही अच्छा रहेगा। तुम हमेशा अपने बारे में सोचते हो, you always think about yourself, you always think about yourself, तुम हमेशा अपने बारे में ही सोचते हो, you always think about yourself. यहाँ पे कह रहा है अगर जैसा मैंने कहा था तुम वैसा करते, if you did what I told you to do, if you did what I told you to do, अगर तुम ऐसा करते जैसा मैंने कहा था, if you did what I told you to do, ये अब तक हो जाता, this would be done by now, this would be done by now. ये अभी कुछ काम कर रहे हैं वो अभी तक हुआ नहीं, इसलिए कह रहा है कि if you did what I told you to do, अगर तुम ऐसा करते जैसा मैंने कहा था, this would be done by now, ये अब तक हो जाता।
इसके जवाब में फ्रेंड्स ये बोल रहा है हमने सब करके देख लिया लेकिन कुछ नहीं हुआ। We have tried everything but nothing works. We have tried everything but nothing works, यानी हमने सब करके देख लिया कुछ नहीं हुआ। We have tried everything but nothing works. तुम्हारी मदद के लिए शुक्रिया, अब मुझे चलना चाहिए। Thanks for your help, I must take leave now. So friend I must take leave now हम जब यूज़ करते हैं जब हम किसी से अलविदा लेते हैं, यानी कि सपोज करो कि तुम अपने दोस्तों से बातचीत कर रहे हो लेकिन अब तुम्हारा चलने का समय हो गया, तो आप उनसे कह रहे हो ना कि अब मुझे चलना चाहिए, तो आप इस तरह का सेंटेंस यूज कर सकते हो, I must take leave now. ये कह रहा है थैंक्स फॉर योर हेल्प, तुम्हारी मदद के लिए शुक्रिया, I must take leave now, अब मुझे चलना चाहिए। अगर कुछ भी होता है, जाते जाते वक्त इससे कह रहा है कि अगर कुछ भी होता है यानी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मुझे कॉल करना, ठीक है। If anything comes up you just call me, all right. If anything comes up you just call me, all right. अगर कुछ भी होता है तो मुझे कॉल करना, ठीक है। If anything comes up you just call me, all right. Next होगा फ्रेंड, आगे कह रहा है बस एक आखिरी चीज़ रह गई करने को। There is just one last thing left to do. There is just one last thing left to do, यानी करने को बस एक आखिरी चीज़ रह गई। There is just one last thing left to do. आगे होगा फ्रेंड, यहाँ पर ये अपनी बहन से कह रहा है तुम्हें पता है सबको लगता है मेरी ज़िंदगी परफेक्ट है। You know everyone thinks my life is perfect. You know every everyone thinks my life is perfect. तुम्हें पता है सबको लगता है मेरी ज़िंदगी परफेक्ट है, लेकिन तुमसे सच कहूँ तो मेरी ज़िंदगी इतनी आसान नहीं जितनी लगती है। But to be honest with you my life is not as easy as it seems. But to be honest with you my life is not as easy as it seems. लेकिन तुमसे सच कहूँ तो मेरी ज़िंदगी इतनी आसान नहीं जितनी लगती है। मैं भी वैसा ही सोचता था। I use to think that too. I use to think that too, यानी मैं भी वैसा ही सोचता था। I use to think that too. अब मेरा ये कह रहा है कि मेरे अब भी याद है जब मैं बच्चा था। I still remember when I was a kid. I still remember when I was a kid. मेरे अब भी याद है जब मैं बच्चा था। I still remember when I was a kid. मैं सोचा करता था। I use to think that, मैं मैं सोचा करता था कि I use to think that, ये कह रहा है कि I still remember when I was a kid, मेरा अब भी याद है जब मैं बच्चा था। I use to think that, मैं सोचा करता था मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। I would do this, I would do that, क्या नहीं कि मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। I would do this, I would do that. लेकिन जब तुम बड़े होते हो तो तुम्हें एहसास होता है। But when you grow up you realise. But when you grow up, लेकिन जब तुम बड़े होते हो तो तुम्हें एहसास होता है। But when you grow up you realise ज़िंदगी में कुछ भी आसानी से नहीं आता। Nothing comes easy in life. Nothing comes easy in life. ज़िंदगी में कुछ भी आसानी से नहीं आता। Nothing comes easy in life. तुमने अच्छा काम किया, यू डिड ग्रेट वर्क. तो फ्रेंड यहाँ अपने साथी से कह रहा है कि यू डिड ग्रेट वर्क, यानी तुमने अच्छा काम किया। You did great work, you did great work, तुमने अच्छा काम किया, अब ये मुझ पर छोड़ दो। Now leave it to me, now leave it to me, अब ये मुझ पर छोड़ दो। Now leave it to me, अब यहाँ से मैं संभाल लूँगा। Now I will handle this from here, now I will handle this from here, यानी अब यहाँ से मैं संभाल लूँगा। ये कह रहा है कि now leave it to me, अब ये मुझ पर छोड़ दो।
Now I will handle this from here, अब यहाँ से मैं संभाल लूँगा। उन्हें अब समझाने का कोई फ़ायदा नहीं। It's no use making them understand now, it's no use making them understand now. अब उन्हें समझाने का कोई फ़ायदा नहीं। It's no use making them understand now. मैंने उन्हें सबक सिखाने का मन बना लिया है। I have made up my mind to teach them a lesson, I have made up my mind to teach them a lesson, यानी अब उन्हें मैंने सबक सिखाने का मन बना लिया है। It's no use making them understand now, अब उन्हें समझाने का कोई फ़ायदा नहीं। तो हमें अब क्या करना है? So what do we have to do now, so what do we have to do now, तो अब हमें क्या करना है? So what do we have to do now, तो इस पर कह रही है सही समय का इंतज़ार, wait for the right moment, wait for the right moment यानी सही समय का इंतज़ार, wait for the right moment. So friend आज की वीडियो में इतना ही। ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है इसी तरह की वीडियो बनाने की। सो फ्रेंड अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इस तरह की वीडियो रेगुलर बेसिस पे देखना चाहते हो, सो फ्रेंड आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि इस तरह की वीडियो हम रेगुलर अपलोड करते हैं। सो फ्रेंड इनमें जो सेंटेंस हैं वो सारे ऐसे सेंटेंस हैं जो हम अपनी डे टू डे लाइफ में बहुत यूज़ करते हैं। सो फ्रेंड हो सके तो इन्हें याद कर लेना, क्योंकि ये आपके बहुत काम आने वाले हैं जब कभी भी आप इंग्लिश में बातचीत करोगे, इंग्लिश बोलोगे। सो फ्रेंड इस तरह की वीडियो रेगुलर देखने के लिए हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना। And thank you so much for watching this video.